नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है Jaipur Horse Farm के अंदर। और आप इस फार्म के पार्ट फर्स्ट के अंदर हमने भाई आपको दो घोड़ियाँ दिखाई थी, है ना। और दो घोड़ियों के साथ साथ हमने आपको सबसे मेन भाई का जो एक्सपीरियंस है भाई नए लोगों के हिसाब से, वो भी उस वीडियो के अंदर बहुत कुछ बताया है। नया आदमी घोड़ी ले तो क्या सावधानी रखे, नए आदमी को घोड़ा मार्केट में अगर आता है तो किस चीज़ की रिसर्च करनी चाहिए, वो सारी बातें हमने उस वीडियो के अंदर बताई थी। बाकी इस वीडियो के अंदर भी हम आपको एक घोड़ी और एक उसकी जो बच्ची है इस वीडियो के अंदर दिखाने वाले हैं। तो भाई अगर बात करें जो घोड़ी अभी हमारे सामने खड़ी है, क्या नाम है इस घोड़ी का?
जी नमस्ते प्रदीप जी।
नमस्ते।
और इस घोड़ी का नाम रूबी है और ये पंच कल्याण में रही है।
रूबी और पचकल्याण।
हाँ।
और कौन है बाप इसका?
ये मदर फादर साइड दोनों से अननोन है।
अननोन है।
हाँ। लेकिन ये घोड़ी परचेज़ करने का सबसे बड़ा रीज़न ये था इसकी बॉडी स्ट्रक्चर, लेंथ, हाइट और जो कट कंडीशन मारवाड़ी के अनुकूल है इस घोड़ी की।
ओके। हम्म हम्म।
आप अगर इस घोड़ी को देखो ये ट्रू टाइप मारवाड़ी मेयर है ये। बेशक ये अननोन मेयर है बट बहुत अच्छी घोड़ी है।
पर हाइट में कितनी है ये?
हाइट में 62 है।
सिक्सटी टू है।
हाँ, और बोन डेंसिटी इसकी स्टैंडर्ड हाइट नहीं, स्टैंडर्ड बोन डेंसिटी ना ज़्यादा मोटी है ना ज़्यादा पतली है। बोन डेंसिटी भी अच्छी है इस मेयर की और बच्चे बहुत अच्छे देती है ये।
कहाँ से ली थी भाई घोड़ी?
ये भी मैंने पुष्कर से ली थी।
पुष्कर से ली थी। कितना टाइम हो गया अपने पास में?
ये इसको मेरे पास ना ना फाइव मंथ्स होने को आ गए।
फाइव मंथ।
हाँ।
तो ये बच्ची प्रेग्नेंट आई थी क्या?
हाँ, ये घोड़ी मेरी प्रेग्नेंट आई थी एग्जैक्टली।
घोड़ी प्रेग्नेंट आई थी? तो अभी इसके नीचे बच्ची है ना?
और हाँ, ये एक फ़ीमेल है।
क्या होगी उम्र बच्ची की?
ये नाइन्थ ऑफ अप्रैल को पैदा हुई थी, तो अभी ये ढाई महीने की हो चुकी है।
हम्म ढाई महीने की।
हाँ, अप्रॉक्सीमेटली।
और किस घोड़े की बच्ची है ये?
ये है राजदिल नाम का एक रत्नाकर लाइन का स्टैलियन है जो शिवराज शेखरावाला का बच्चा है। और राजदिल की जो मदर साइड है वो देव दरबार लाइन की है।
उसके कानों में भी दिल बनता है ना?
तो हाँ, तो वो आप अगर बच्ची में भी देखोगे तो एक कनौटी टाइप कान की कनौटी अच्छी बनती है इस बच्चे में।
इसके पास में बोले तो तीन दिल है, एक तो अंदर, एक कानों में, एक इसका बाप भी दिल है।
<laughs> एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो बच्ची बहुत अच्छी है क्वालिटी की और मेरे ही फार्म पे पैदा हुई है।
<laughs>
और मतलब ग्रोथ जो बच्ची ले रही है वो अन, मतलब अल्टीमेट ग्रोथ है, आप देख ही सकते हैं इसको भागते हुए।
तो बाकी ये घोड़ी को दोबारा प्रेग्नेंट कराया भाई किसी से?
मतलब नहीं, अभी गर्मी के हिसाब से अभी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा था, तो उस टाइम उस हिसाब से मैंने सोचा कि इसकी अक्टूबर की ब्रीडिंग करेंगे।
हम्म
उससे अपन पेशेंस से कोई काम सही से करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छे से होता है, जल्दबाजी में काम बिगड़ जाता है।
तो भाई जैसे आपने अपनी जितनी भी घोड़ियाँ गब्बन कराई है, सब टॉप टॉप स्टलियनों से कराई है, ऐसा क्यों है?
हम्म। हाँ।
यानी कि कंपनी का ही माल रखना है क्या?
नहीं sir, the main thing is कि uh, वो उन घोड़ियों के हिसाब से वो घोड़े बहुत अप्रोप्रिएट तरीके से बैठ रहे थे, ठीक है।
हम्म
और द सेकेंडरी थिंग इज़ कि जितने भी घोड़े मैंने मेटिंग करवाई है उसमें आप ये देखो कि जैसे कि मैंने हिडाल्गो से भी करवाई, हिडाल्गो में सुल्ताना आ जाती है जो सुल्तान की बच्ची है, भारत रतन में कावेरी आ जाती है, वो भी सुल्तान की बच्ची है।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म हम्म
तो मैंने ये मैंने छः छः महीने में या साल भर में जो मैंने जो भी मैंने एनालाइज किया, रिसर्च किया, मैंने ये देखा कि जिस जिस भी पेडिग्री के अंदर सुल्तान का प्रेजेंस रहता है, वो पेडिग्री मतलब वो जो स्टैलियन या मेयर होती है वो ब्रीडिंग में आउटस्टैंडिंग होते हैं वो। अगर आप देखोगे, जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, बहुत ही एक फेमस और टॉप घोड़ा है जो कि गज्जू बनाना हमारे राजस्थान में ब्रीड किया था, दिलबाग रनिया, जो आज रनिया के अंदर सनी अंकल के पास में खड़ा हुआ है, अल्टीमेट घोड़ा है।
बिल्कुल। हम्म।
अलीशान के कई बच्चे हुए, लेकिन आप जो दिलबाग की अगर आप पेडिग्री देखोगे उसकी मदर में गजगामिनी आती है, वो डायरेक्ट सुल्तान की है। आज आप का, काला कांटा में कावेरी को देख लो, वो भी सुल्तान की है। तो ये आज मैंने एक एक ट्रेंड देखा। आप जैसे देव की पेडिग्री भी देखते हैं, आज जो स्टैलियन जो बहुत एक्सपेंसिव बिका है आज, उसकी भी आप पेडिग्री देखते हैं, उसमें आलामारा आती है, आलामारा की मदर लैली हो गई, उसमें भी सुल्तान का अपना क्रक्स आता है। तो अब मैंने ये चीज़ देखी जहाँ पे सुल्तान प्रेजेंट होता है, उन पेडिग्रीज में एक बहुत ही अच्छा एक रिफाइंड ब्लड आपको फ्यूचर प्रोजनीज के अंदर देखने को मिलेगा। तो ऐसा नहीं है कि ब्रांड ही रखा है, द द ब्रांड से मेड कराने का सबसे बड़ा रीज़न यही था कि मुझे मेरी पेडिग्रीज में सुल्तान की प्रेजेंस चाहिए थी, इस वजह से।
तो भाई भाई जैसे कभी कभार ऐसा भी होता है, जैसे अभी आप नए आए हो, है ना, तो घोड़ा मार्केट में कभी कभार होता है कि पुराने लोग अपने आप ही फ़ोन करने लग जाते हैं कि भाई साहब ये घोड़ी ले लो, मैं आपको सस्ते में दे दूंगा।
एग्जैक्टली
अब हालांकि वो, वो उस वो आप उसके मौसी के लड़के तो हो नहीं जो सस्ते में दे देगा, तो करते कैसे लोग बाग फ़ोन?
एग्जैक्टली हम्म हम्म। नहीं प्रदीप जी ना फ़ोन काफ़ी आते हैं यहाँ पे।
हाँ,
यही मैंने पहली वीडियो में भी और पहले पार्ट में भी मैंने यही एक्सप्लेन किया था।
कि ये ले लो, ये ले लोगे तो ये बिक जाएगा, वो हो जाएगा, ये आगे जाके पता लगे गोल्ड मेडल जीतेगा, पता नहीं क्या क्या वादे कर देते हैं।
हाँ एग्जैक्टली, हाँ बहुत होते हैं
यानी कि सपने तो ऐसे दिखा देते हैं आदमी को तुरंत चांद पे पहुंच जाता है।
एग्जैक्टली, लेकिन वही मैंने पहले पार्ट में भी बोला था कि इंसान आप पैसा लगा रहे हैं तो आप रिसर्च करके पैसा लगाइए, छः महीने रुक जाइए।
हाँ हाँ हाँ
आप रिसर्च करके पैसा लगाएंगे तो आपको ये पता रहेगा कि मुझे कोई आपको बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा। दूसरी चीज़, आप जो भी चीज़ लेंगे ना, आप उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, उसकी फ्यूचर ब्रीडिंग्स के लिए भी, और आपको पता होगा कि ये ये घोड़ी ये निकाल सकती है।
हम्म।
देखो सर, फिफ्टी परसेंट ब्रीडिंग में नेचर भी रहता है, लेकिन हम हम तो फिफ्टी परसेंट कोशिश कर सकते हैं। तो अगर अपन पहले ही रिसर्च अच्छी कर लोगे तो वो आगे जो प्रोसेस रहता है वो बहुत कंफर्टेबल हो जाता है एक ब्रीडर के लिए।
तो मेरे को लगता है नया आदमी थोड़ा सा फुर्ती में कुछ ज़्यादा ही आ जाता है। कभी कभार मैंने देखा है रात को जैसे दो बजे हम सो रहे होते हैं, प्रदीप भाई वो घोड़ा लेना है, फिर मैं नींद में कहता हूँ मैंने अभी ले लेगा, तुरंत ले लेगा, घोड़ा भी है क्या?
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
नहीं नहीं नहीं, बोले मैं सुबह कॉल कर लेता हूँ। तो सुबह तो इतनी फुर्ती में आ जाते हैं लोग बाग कि मेरे को लगता है कि उनको कुछ दिखाई नहीं देता। फिर बाद में बोलते हैं यार प्रदीप भाई मेरे साथ तो उसने वो कर दिया यार, और तू तो तेरा बकरा कटवाने गया था तो सामने वाले ने काट दिया, न तो मेरे को लगता है कि तेरी गलती है ना उसकी गलती है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली बस उस बस।
तो मेरे को लगता है कि भाई ये घोड़े हैं, इनको घोड़े की तरीके से खरीदो, अच्छी तरीके से लो, और मेरे को लगता है कि जल्दबाजी तो बिल्कुल ही मत करो, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि, ऐसा तो है नहीं भाई घोड़ों से हमें ऑक्सीजन मिल रही है, ठीक है, घोड़े चार दिन बाद भी लोगे तो भी चलेगा, पर कम से कम किसी से पूछ लो, ताछ लो, कम से कम ऐसा तो करो।
बिल्कुल ही मत करो, आप एक रिसर्च करो सबसे पहले। एग्जैक्टली एग्जैक्टली बस बस बस। और अलग अलग आज काफ़ी लाइन के अलग अलग घोड़े हैं। आज जैसे मैंने तो इस बिना घोड़ी को प्रेग्नेंट करवाया नहीं था, मेरे को तो प्रेग्नेंट मिली थी, लेकिन जब मैंने देखा कि आप अगर दूसरी लाइन भी एक्सप्लोर करते हो तो उससे भी आपको बहुत अच्छे अच्छे बच्चे मिलेंगे।
हम्म।
जैसे कि आज ये ये बच्चे रत्नाकर लाइन ये कैरी कर रही है, इसके अंदर देव दरबार का ब्लड आ गया और रत्नाकर ब्लड आ गया, शिवराज शेखरा वाला राजदिल की तरफ से। तो मैंने ये देखा है कि दूसरी लाइन भी लोगों को एक्सप्लोर करनी चाहिए। अब वो तब करेगा ना वो चीज़ जब उसको अपनी घोड़ी के बारे में पता होगा।
बिल्कुल।
अगर उसको पता ही नहीं है कि वो कैसे करेगा।
तो करेगा क्या?
और हर लाइन का एक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है प्रदीप जी, मेरे को ऐसा लगता है। जैसे कि आज आप देखोगे देवली हो गई, देवली लाइन में ब्यूटी थोड़ी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है और बॉडी स्ट्रक्चर और हाइट वाइट बहुत अच्छी आती है।
हम्म।
यही सेम वरखाना में भी आ जाता है।
वो तो एक तरीके से यार फ़ोन की तरह है ना कि ओप्पो के फ़ोन में अलग फ़ंक्शन आते हैं, आईफोन में अलग आते हैं, तो वैसे ही है कि हर लाइन में अलग अलग चीज़ है।
बस सबका अलग अलग फंक्शन कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं हर ब्रीड के। Exactly exactly. तो वही होता है कि उस हिसाब से अगर अपन रिसर्च करके चलेंगे तो अपन जो घोड़ी में कमी है वो उसको वैसा ही घोड़ा दिखाएंगे जो उसको पूरा कर सके। मैं ये नहीं बोलूँगी जो मैं ये नहीं बोलूँगा जो मेरा पहला पार्ट में जो घोड़ी दिखाई थी तेजल, वो एकदम ही परफेक्ट घोड़ी है, नहीं, लेकिन उसमें थोड़ी ब्यूटी कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हुई तो हमने उसमें ऐसा घोड़ा दिखाया जो उसको फुलफिल कर सके। तो जो फ्यूचर प्रोजनी आएगी वो उसी हिसाब से आएगी।
भाई घोड़ा मार्केट में आगे क्या ड्रीम है अपना? आगे चार पाँच साल का कुछ सोचा क्या, क्या करना है क्या नहीं करना?
सर अच्छी से अच्छी, सबसे पहली बात तो अच्छी से अच्छी ब्रीडिंग करनी है।
हम्म
सबसे मेन प्रायोरिटी ब्रीडर की यही होती है कि वो अच्छी से अच्छी ब्रीडिंग करे और अच्छे से अच्छा एक प्रोजिनी लेके आए फ्यूचर में, क्योंकि आगे जाके वो प्रोजिनी भी नाम करेगी तो ऑटोमेटिकली आपका काम उसी से चलना है।
हम्म बिल्कुल। हम्म
तो जो प्रोजिनीज होते हैं वो आपके आज के जो कर्म होते हैं कि आज आप क्या रिसर्च करते हो, आप किस तरीके से घोड़ा देखते हो, किस तरीके से उसको मिलाते हो, किस घोड़ी से मिलाते हो, डजेंट मैटर कि वो फेमस है नहीं है, रिजल्ट बिकता है सर और रिजल्ट बोलता है।
हम्म
आज कई घोड़े ऐसे हैं जिनके सायर डैम का कुछ पता नहीं है, लेकिन वो आज उनने मार्केट में अपना छाप डंका बजा रखा है।
डंका बजा रखा है।
उसका एक ही रीज़न है कि रिजल्ट्स हैं उनकी। वो रिजल्ट क्यों अच्छा दे रहा है, क्यों उसकी भी ब्रीडिंग एक अप्रोप्रिएट लेवल की हुई है, इस वजह से बस।
वही कह सकते हैं कि भाई चमत्कार को नमस्कार है।
तो मेन प्रायोरिटी पाँच साल की यही है कि ब्रीडिंग बहुत अच्छी हुई और घोड़ी के हिसाब से अलग अलग स्टैलियन जो उसको सेट बैठता है वो हम दिखाएं और इनके रिजल्ट्स को मार्केट में लॉन्च करें।
तो भाई ये बच्ची सेल के हिसाब से है कि नहीं अभी?
हाँ, ये बच्ची सेल के हिसाब से एग्जैक्टली, ये बच्ची सेल पे, हाँ मेयर भी मेरी ये वाली सेल के हिसाब से है।
सेल के हिसाब से है। और घोड़ी? तो ये घोड़ी प्रेग्नेंट करा रखी है आपने?
नहीं, ये अगर मेरे अभी हो जाती है तो ठीक है, वरना मैं इसको एक देवली लाइन का अच्छा स्टैलियन दिखाने का मेरा है।
ओके चलो भाई साहब, मेरे को लगता है कि नए लोगों के लिए अगर भाई सीखना चाहे तो आपके ये दो पार्ट मेरे को लगता है कि उनके लिए बहुत असर करेंगे।
एग्जैक्टली, बिल्कुल सर,
और अगर उनको ठगना ही है तो अभी मेरे को लगता है कि बहुत असर करेंगे।
प्रदीप जी बस बस बात ये है, सोच समझ के करो, कोई भी काम करना है आपको, आप ज़िंदगी में कभी नहीं ठगे जाओगे।
ये तो खुराक लेने
और आप ठगे भी इसलिए जा रहे हो क्योंकि आप जल्दबाजी कर रहे हो, या फिर आपने ऐसा कोई बिना सोचे समझे कोई ऐसा डिसीजन ले लिया जो आपको नहीं लेना चाहिए था, और सामने वाले ने उसका एडवांटेज उठाया तो उसने उस चीज़ को आप एडवांटेज उठा के आपकी जेब लेट लूट ली, और लूटी भी नहीं है, उसने वही माल बेचा है जो आप लेने के लिए गए थे।
लूटी तो क्या तूने अपने अकाउंट से खुद ही निकाल के दिए।
बस सीधी सी बात, अगर तू सोच समझ के जाता, अगर तू थोड़ा सा अपना दिमाग खुद का लगाता तो शायद तक वो चीज़ नहीं होता। देखो कलर, लाइन, ये सब सेकेंडरी थर्ड रहता है। सबसे पहली चीज़ ये होती है जो घोड़ा हम जिस पर्पज़ के लिए लेके आए हैं वो वो पर्पज़ फुलफिल कर रहा है कि नहीं कर रहा है, चाहे वो घोड़ी है या घोड़ा है। घोड़ा है तो क्या उसके सीमन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, क्या वो चलने फिरने में बिल्कुल सही है, इंटरनली उसमें कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है जो उसको फ्यूचर में ब्रीडिंग्स में प्रॉब्लम देगी।
तो आप सब चेक कर लेते हो क्या भाई?
सर चेक करना पड़ता है सर, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो आज नया मार्क नया आदमी को देखनी चाहिए। जैसे कि अगर आपको स्टैलियन लेने जाओ तो अब ब्रीडिंग मार्केट है सर, जब नया आदमी है तो उसको सबसे पहले देखना चाहिए घोड़ा ब्रीडिंग के लिए अप्रोप्रिएट है कि नहीं है, सिंगल टेस्टिकल तो नहीं है, या फिर उसके अंदर कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है जो कि उसकी ब्रीडिंग्स में बाधा डाल ना बाधा बन सके।
हम्म।
मेर्स लेने जाओ, वही मैंने बोला ओवेरी बर्स्ट तो नहीं है, अंदर कोई इन्फेक्शन ऐसा तो नहीं है यूट्रस में जो कि वो कंसीव में, में प्रॉब्लम प्रॉब्लम आ रही है घोड़ी को।
ये तो वही वाली चीज़ है, जैसे हम कोई गाड़ी लेने जाते हैं तो चला के टेस्ट ड्राइव वगैरह लेते हैं, वैसे ही घोड़ा है, आप जा रहे हो तो सब चीज़ देखो पहले, फिर पैसा दो।
बिल्कुल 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 एग्जैक्टली, आप बिल्कुल, क्योंकि आप अपनी हार्ड अर्न मनी लगा रहे हो उस पर, तो अगर आप कुछ इन्वेस्ट कर रहे हो तो फ्यूचर में अगर उसका रिटर्न नहीं है तो वो आपके लिए असेट की जगह लाइबिलिटी का काम कर देता है, और वो फिर आपको बहुत खरकती है, तो उसमें घोड़े का भी नुकसान है और आपका तो नुकसान हो ही रहा है सर।
चलो भाई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, मेरे को लगता है बहुत मुद्दे की बात आपने लोगों को समझा दी है।
शुक्रिया,
बाकी हम यही कामना करेंगे आपके लिए कि आप जिस जो सोच से इस घोड़ा मार्केट के अंदर आए हो वो सारी आपकी मनोकामना भाई पूरी हो और आप इस घोड़ा मार्केट में बेहतर से बेहतर करें, क्योंकि मेरे को लगता है कि देखो नॉलेज आप लोगे और लोगों को दोगे तो ही वो नॉलेज ठीक है।
thank you Pradeep ji.
आज ज्ञानी लोग नॉलेज ले लेके बहुत ब्रीडर बैठे हुए जो पचास पचास साल से है, ठीक है, पर वो नॉलेज किसी को देते नहीं, तो मेरे को लगता है कि ऐसी नॉलेज का भी कोई मतलब नहीं है।
Exactly. तो वो नॉलेज की वो अपनी बॉटल बंद कर देते हैं ना सर, फिर वो ना तो लेते हैं ना वो देते हैं, बस।
और वो फिर वो बोतल ऊपर ही जानी, बाकी कुछ नहीं होना, तो ऐसी बोतल का कोई मतलब नहीं।
तो कोई मतलब नहीं है, वो यूजलेस है वो चीज़।
चलो ओके, थैंक यू भाई।
Thank you Pradeep ji.